आपने रिसेंटली गोल्ड का नया ऑल टाइम हाई देखा, आपने सिल्वर की कीमतें भी रिकॉर्ड हाई पर जाती देखी, bitcoin के भी आपने नए ऑल टाइम हाई देखे इस साल, लेकिन वो नया ऑल टाइम हाई हम कहेंगे कुछ भी नहीं था, क्योंकि 69 से 73 तक जाना ये कोई बड़ा नंबर नहीं है, ये सिर्फ एक नए ऑल टाइम हाई को टच किया और वापस नीचे आ गया। और पिछले सात महीने से यही हो रहा है cryptocurrency मार्केट के अंदर। लेकिन आज हम जो डिस्कस करने वाले हैं उसको थोड़ा अच्छे से सुन लीजिएगा, अच्छे से समझ लीजिएगा। मार्केट के अंदर भूचाल आने वाला है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं? क्योंकि इसके पीछे एक सॉलिड रीजन है, ठीक है। बिना रीजन के, बिना कोई मार्केट के माहौल के, सेंटीमेंट के, मोमेंटम के हम कोई बात नहीं करते। मार्केट में bitcoin का नया ऑल टाइम हाई तो लगेगा, ये फिक्स है। अक्टूबर का एंड आ चुका है, चार दिन का अक्टूबर रह चुका है और मुझे लगता है चार दिन भी बहुत हैं। अगर bitcoin चाहे, जो कि चाह भी सकता है, इस अक्टूबर एंड की क्लोजिंग हमको नए ऑल टाइम हाई पे मिल सकती है, मे बी 73 या 75। अगर मान लीजिए नहीं मिलती, पाँच दस परसेंट चांसेस है नहीं मिलती, तो नवंबर में सारी कसर निकल जाएगी अक्टूबर की भी, क्योंकि इसके पीछे दो सॉलिड रीजन है। पहला सबसे बड़ा रीजन है पिछले दो हफ्ते के अंदर, आज अगर हम बात करें इस वीक की कहानी और पिछले वीक की कहानी, आपको पता है bitcoin ईटीएफ के अप्रूवल मिले जनवरी के अंदर, और जैसे ही अप्रूवल मिले bitcoin ने बीस हजार डॉलर का पंप दिखाया, नया ऑल टाइम हाई लगाया फरवरी मंथ के बाद, है ना। bitcoin ईटीएफ ने डेफिनेटली मार्केट में जो माहौल बनाया वो काफी बुलिश था। यही अब फिर से हो रहा है। पिछले दो हफ्ते के अंदर तीन बिलियन डॉलर के इनफ्लोज, अच्छे खासे ट्रेडिंग वॉल्यूम्स कहां देखने को मिले हैं? bitcoin ईटीएफ बाजार के अंदर। bitcoin ईटीएफ में कंटिन्यू पिछले दो हफ्ते से अच्छे इनफ्लोज आ रहे हैं। सबसे बड़ा रीजन है ब्लैक रॉक, जो बड़ा प्लेयर है ईटीएफ का, चार लाख से ज्यादा, I think चार लाख चार हजार करीब के करीब bitcoin की होल्डिंग्स हो चुकी हैं। और पिछले दो हफ्ते से जिस तेजी से ब्लैक रॉक bitcoin खरीद रहा है, मैं इतना ही कहूंगा क्योंकि इतनी जल्दी क्यों है, आखिर क्यों ब्लैक रॉक इतनी तेजी से bitcoin खरीद रहा है इसी अक्टूबर मंथ में? अगर कुछ नहीं होना तो नवंबर में भी खरीद सकता है, क्यों इतनी तेजी दिखाई, क्यों इन लास्ट टू वीक्स के अंदर ब्लैक रॉक ने भर भर के bitcoin खरीद लिए? I think बीस हजार से ऊपर bitcoin खरीद चुका है दो बिलियन डॉलर्स के। पिछले वीक 1.1 बिलियन के खरीदे थे और इस वीक भी 800 मिलियन के करीब पहुंच गया है।
आज और बाइंग होती है तो एक बिलियन पहुंच जाएगा ये भी, ठीक है। आप समझ रहे हो कितनी तेजी से, कितनी रफ्तार से अकेला ब्लैक रॉक भर भर के bitcoin खरीद रहा है। आखिर क्यों खरीद रहा है? क्या ब्लैक रॉक ये 67,000 डॉलर पे जो खरीद कर रहा है, शॉपिंग कर रहा है, क्या ये ब्लैक रॉक को नुकसान पहुंचा सकती है? नहीं। Bitcoin के प्राइस एक लाख डॉलर जाना तय है। भले ही bitcoin कितना ही ड्रामा कर ले, भले ही bitcoin का कितना ही यहाँ पे नखरीला अंदाज हो, क्योंकि कहते हैं ना जब बड़ा पंप आने वाला होता है ना, उससे पहले मार्केट बहुत नखरे करता है, बहुत सारी ऐसी कोशिशें करता है मार्केट bitcoin कि आप अपनी एंट्री बाहर निकाल लो, क्योंकि जो बड़ी रैली आएगी ना उसमें कम से कम लोगों को प्रॉफिट हो। बड़े प्लेयर्स तो भर भर के खरीद रहे हैं, उनको पता है कहाँ खरीदना है, कब सेल करना है। एक सबसे बड़ा सॉलिड रीजन आपको मिल गया ब्लैक रॉक की बाइंग, जो ऐसे ही नहीं हो रही। दूसरा सबसे बड़ा सॉलिड रीजन है डोनाल्ड ट्रंप की रैली। डोनाल्ड ट्रंप की रैली मींस विनिंग रैली, जो नवंबर के फर्स्ट वीक में इलेक्शन होने वाले हैं, 64%, 65% चांसेस हो चुके हैं डोनाल्ड ट्रंप की विक्ट्री के। तो मार्केट के अंदर बहुत सारे एनालिस्ट एक्सपर्ट ऐसे हैं जिनको ये लगता है कि bitcoin नब्बे हजार डॉलर से लेके एक लाख डॉलर क्रॉस कर सकता है डोनाल्ड ट्रंप की विनिंग रैली के। अब पहले होगा या बाद में होगा, लेकिन नवंबर का मंथ भी कसर निकालने वाला मंथ हो सकता है, बड़ा मंथ हो सकता है, ठीक है, इतना ही कहूंगा। तो ब्लैक रॉक जिस तेजी से खरीद रहा है और इलेक्शंस का रिजल्ट सिर पे है, कहीं ना कहीं ये अक्टूबर एंड और नवंबर की स्टार्टिंग काफी इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगले 10-15 दिन मार्केट में कुछ भी हो सकता है, नए ऑल टाइम हाई भी लग सकते हैं, नब्बे हजार भी हिट हो सकते हैं ना। तो I hope इस वीडियो में आप सब कुछ समझ गए होंगे। किसी भी crypto में अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हैं तो रिसर्च जरूर करें, वो बहुत ज़रूरी है। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।